Hello student, welcome to art studying classes. अगर आप बिहार बोर्ड क्लास टेंथ के छात्र एवं छात्राएं हैं तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ही हेल्पफुल होने वाला है, क्योंकि आज हम क्लास टेंथ सामाजिक विज्ञान में से भूगोल चैप्टर वन का इम्पोर्टेंट objective question देखने वाले हैं, जो कि आप लोगों के लिए बहुत ही हेल्पफुल होगा। तो चलिए देख लेते हैं हमारा फर्स्ट क्वेश्चन क्या है। कोयला किस प्रकार का संसाधन है? तो कोयला और नवीकरणीय संसाधन है। तो फर्स्ट का जो राइट आंसर हो जाएगा आपका वो हो जाएगा ए। चलिए अब देख लेते हैं हमारा सेकंड क्वेश्चन क्या है। सौर ऊर्जा निम्नलिखित में से कौन सा संसाधन है? तो सौर ऊर्जा सौर ऊर्जा पुनः प्रतियोगी संसाधन है। तो देखिए सेकंड का जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा बी। चलिए अब देख लेते हैं हमारा थर्ड का क्वेश्चन क्या है। तटरेखा से कितने किलोमीटर क्षेत्र सीमा अपवर्जक आर्थिक क्षेत्र कहलाते हैं? तो वो 200 एन एम होता है। तो थर्ड का जो राइट आंसर हो जाएगा आपका, थर्ड का जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा बी। चलिए अब देख लेते हैं हमारा फोर का क्वेश्चन क्या है। डाकुओं की अर्थव्यवस्था का संबंध है। तो देखिए डाकुओं की जो अर्थव्यवस्था का संबंध है वो है संसाधनों के अनियोजित विदोहन से। तो देखिए फोर का जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा बी। चलिए अब देख लेते हैं हमारा फाइव का क्वेश्चन क्या है। समुद्री क्षेत्र में राजनीतिक सीमा के कितने किलोमीटर क्षेत्र तक राष्ट्रीय संपदा निहित है? तो फाइव का जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा डी, उन्नीस पॉइंट दो किलोमीटर। तो देखिए फाइव का राइट आंसर आपका डी हो जाएगा। चलिए अब देख लेते हैं, चलिए अब देख लेते हैं हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है। तो देखिए ये भी है चैप्टर वन से, तो इस, इसका जो टॉपिक है वो अलग है। तो यहाँ पे देखिए, यहाँ पर फर्स्ट क्वेश्चन है, वृहद वृद्ध क्षेत्र में जल की उपस्थिति के कारण ही पृथ्वी को कहते हैं, तो वो कहते हैं नीलागढ़। तो देखिए फर्स्ट का जो राइट आंसर आपका हो जाएगा वो हो जाएगा बी, ख। चलिए अब देख लेते हैं दो का क्वेश्चन क्या है। कुल जल का कितना प्रतिशत भाग महासागरों में निहित है? तो वो है छियानवे पॉइंट छः परसेंटेज। तो देखिए दो का जो राइट आंसर हो जाएगा वो आपका हो जाएगा घ, यानी कि डी उसका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए अब देख लेते हैं हमारा थर्ड का क्वेश्चन क्या है। देश के बांधों को किसने भारत का मंदिर कहा था? तो पंडित नेहरू ने कहा था देश के बांधों को भारत का मंदिर। तो देखिए यहाँ पे जो थ्री का राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ग, सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए अब देख लेते हैं फोर का क्वेश्चन क्या है। प्राणियों प्राणियों के शरीर में कितना प्रतिशत जल की मात्रा निहित है? तो वो है पैंसठ परसेंटेज। तो फोर का फोर का जो राइट आंसर हो जाएगा आपका वो हो जाएगा ग। चलिए अब देख लेते हैं हमारा फाइव का क्वेश्चन क्या है। बिहार में अति जल दोहन से किस तत्व का संकेंद्रण बढ़ा है? तो वो है आर्सेनिक। तो फाइव का जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ग। यहाँ पे फाइव का राइट आंसर क्या हो जाएगा? ग। चलिए इस वीडियो में बस इतना ही। इससे आगे का क्वेश्चन हम आपको नेक्स्ट वीडियो में देंगे। चैप्टर वन से कुछ क्वेश्चन बचे हुए हैं जो कि एनसीईआरटी के हैं, हम आपको दे देंगे। जितने भी क्वेश्चन एनसीईआरटी से हैं आप पहले उसको देख लीजिए, उतना क्वेश्चन आप याद कर लीजिए, फिर कभी दूसरे बुक से देखिएगा, ठीक है।